नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे दोस्तों Hindi के 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। इसमें आपको 15 प्रश्न पेडागोजी से संबंधित मिलेंगे और 15 प्रश्न आपको यहाँ पर गद्यांश और पद्यांश से संबंधित प्रश्न मिलेंगे। ये दोस्तों CTET से संबंधित प्रश्न लिए गए हैं क्योंकि जो CTET की एग्ज़ाम है वो 7 जुलाई को होने वाली है और उसी के लिए ये स्पेशल क्लास है दोस्तों। तो यदि आपके सामने ये 30 प्रश्न आ जाते हैं CTET एग्ज़ाम में, जैसे कि मान लीजिए कि एग्ज़ाम हॉल में आप बैठे हुए हैं और आपके सामने 30 प्रश्न हैं, तो यहाँ पर आपको देखना है कि आप जो 30 प्रश्न है उसमें कितने नंबर ला सकते हैं। यहाँ पर आपका आकलन होने वाला है कि अभी तक जो आपने CTET के लिए जो एग्ज़ाम की तैयारी की है वो किस लेवल की की है और आप उसमें कितने नंबर ला सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और comments में ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि आपको कितने नंबर 30 प्रश्न में से कितने नंबर आपको आए। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। आज का पहला प्रश्न है और शुरू करने से पहले दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो पहले subscribe कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को दबाइएगा जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। और हमारे Telegram ग्रुप पे ग्रुप पे जुड़ जाइएगा, वहाँ पर आपको हम नई नई पीडीएफ प्रोवाइड करवाते रहते हैं। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, लगभग दो साल के बच्चे तार वाली भाषा का प्रयोग करते हैं। तार वाली भाषा का अर्थ है, आपको यहाँ पर बताना है तार वाली भाषा जिसको टे, टेलीग्राफिक स्पीच भी बोलते हैं, इसका इस भाषा का अर्थ क्या है ये आपको बताना है। चार विकल्प है आपके सामने। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है तार वाली भाषा का अर्थ होता है मुख्य अर्थ को व्यक्त करने वाले संज्ञा, क्रिया, विशेषण आदि दो शब्दों वाली अभिव्यक्ति। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो फोर्थ वाला रहेगा। यहाँ पर मैं चार विकल्प नहीं पढ़ूंगा। यदि आप इस समय में आंसर नहीं दे पा रहे हैं तो वीडियो को पुश करके अपनी कॉपी में या फिर मेरे डायरेक्ट मेरे comments में भी दे सकते हैं आंसर। तो मैं डायरेक्ट चार विकल्प नहीं पढ़ते हुए डायरेक्ट उसका आंसर बताऊँगा। अगला प्रश्न है, प्राथमिक स्तर पर सुनना बोलना कौशल के विकास में कौन सी विधियाँ अधिक सहायक है? कौन सी विधि अधिक सहायक है दोस्तों प्राथमिक स्तर पर सुनना बोलना कौशल के विकास में? आपके सामने चार विकल्प हैं। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है प्राथमिक स्तर पर सुनना बोलना कौशल के विकास में भूमिका निर्वाह और बातचीत करना विधियाँ अधिक सहायक है। तो यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प सही रहेगा, भूमिका निर्वाह और बातचीत करना प्राथमिक स्तर पर सुनना बोलना कौशल के विकास में अधिक सहायक हैं ये विधियाँ। तो यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, इनमें से प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का कौन सा उद्देश्य अनिवार्य नहीं है? यहाँ पर आपको बताना है जो चार विकल्प हैं इसमें से वो कौन सा विकल्प है जो कि प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का उद्देश्य अनिवार्य नहीं है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है भाषा के आलंकारिक प्रयोग की क्षमता का विकास भाषा शिक्षण का अनिवार्य उद्देश्य नहीं है। और बाकी के जो पहला, दूसरा और चौथा जो तीन विकल्प है दोस्तों, ये प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण के उद्देश्य है। तो यहाँ पर हमारा जो तीसरा वाला विकल्प रहेगा वो सही रहेगा। अगला प्रश्न है, उपचारात्मक शिक्षण का उद्देश्य है, यहाँ पर आपको बताना है कि जो उपचारात्मक शिक्षण है इसका क्या उद्देश्य है। चार विकल्प है आपके सामने। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा छात्रों की प्राथमिक त्रुटियों में सुधार करना, छात्रों की ज्ञान संबंधित त्रुटियों को दूर करना और छात्रों में आत्मविश्वास जगाना, ये सभी उपचारात्मक शिक्षण के उद्देश्य है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, Hindi भाषा की परीक्षा में किसी विषय की सामान्य समझ की जांच के लिए किस प्रकार के प्रश्नों का प्रयोग सर्वाधिक उपयुक्त होता है? किस प्रकार के प्रश्नों का दोस्तों सर्वाधिक उपयुक्त होता है? आपके सामने चार विकल्प हैं। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है Hindi भाषा की परीक्षा में किसी विषय की सामान्य समझ की जांच के लिए अति लघु उत्तरीय प्रश्नों का प्रयोग सर्वाधिक उपयुक्त होता है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मौखिक भाव प्रकाशन शिक्षण का उद्देश्य है? चार विकल्प है दोस्तों, इसमें से आपको बताना है कि कौन सा मौखिक भाव प्रकाशन शिक्षण का उद्देश्य है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है छात्रों को शुद्ध उच्चारण, उचित स्वर, उचित गति के साथ बोलना सिखाना, छात्रों को निसंकोच होकर अपने विचार व्यक्त करने के योग्य बनाना और विषयानुकूल व प्रसंगानुकूल शैली का प्रयोग करना सिखाना, ये सभी मौखिक भाव प्रकाशन शिक्षण के उद्देश्य है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, बच्चे भाषा सीखने की क्षमता के साथ पैदा होते हैं, मुख्यतः यह किसका विचार है? जहाँ विचार है दोस्तों इसके बारे में आपको बताना है किसका है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है बच्चे भाषा सीखने की क्षमता के साथ पैदा होते हैं, यह विचार नाओम चॉम्स्की का है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो तीसरा वाला रहेगा। अगला प्रश्न है, मैंने चाट खाई और फिर मैंने हंसी, शर्मिला का यह भाषा प्रयोग मुख्यतः किस ओर संकेत करता है? जो यहाँ प्रयोग है दोस्तों, भाषा प्रयोग किस ओर संकेत करता है, चार विकल्प में से आपको बताना है। काफ़ी अच्छा प्रश्न है ये। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है मैंने चाट खाई और फिर मैंने हंसी, यह भाषा प्रयोग मुख्यतः नियमों के अति सामान्यीकरण की ओर संकेत करता है। किस ओर संकेत करता है दोस्तों? ये नियमों का के अति सामान्यीकरण की ओर संकेत करता है, क्योंकि शर्मिला को योजक, योजक शब्द, योजक, इसमें योजक शब्द कौन सा है? और, और के पश्चात मैंने के स्थान पर मैं का प्रयोग करना चाहिए था। यहाँ पर जो मैंने लिखा है दोस्तों, यहाँ पर किसका प्रयोग करना चाहिए था? मैं का प्रयोग करना चाहिए था, तब जाके मैंने चाट खाई और फिर मैं हंसी। शर्मिला का यहाँ जो भाषा प्रयोग है दोस्तों, ये जो अंकित कर रहा है ये नियमों का अति सामान्यकरण की ओर अंकित कर रहा है। तो यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, रेशमा एक साल पहले असम से पंजाब आई है, वह Hindi भाषा का प्रयोग करते समय त्रुटियां करती है। एक शिक्षक के रूप में आप किस कथन को सही मानेंगे? किस कथन को सही मानेंगे दोस्तों? आप एक, एक शिक्षक के रूप में आपको बताना है कि आप किसको सही मानेंगे चार विकल्प में से। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है रेशमा एक साल पहले असम से पंजाब आई है, वह Hindi भाषा का प्रयोग करते समय त्रुटियां करती है। एक शिक्षक के रूप में उसे भाषा प्रयोग के अधिकाधिक अवसर देना चाहिए। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर होगा वो सेकंड वाला रहेगा, उसे भाषा प्रयोग के अधिकाधिक अवसर आपको देना चाहिए एक शिक्षक के रूप में। अगला प्रश्न है, लेखन कुशलता का विकास करने में सबसे कम महत्वपूर्ण है। क्या है दोस्तों सबसे कम महत्वपूर्ण लेखन कुशलता का विकास करने में? आपको चार विकल्प में से सही विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है लेखन कुशलता का विकास करने में प्रतिलिपि सबसे कम महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर हमारा जो पहला वाला विकल्प ही सही रहेगा। अगला प्रश्न है, भाषा सीखने में जो त्रुटियां होती है उन्हें कठोरता से लेना चाहिए, उन्हें जल्दी से दूर किया जाना चाहिए। वे बच्चों की त्रुटियों की ओर संकेत करती है या फिर वे सीखने की प्रक्रिया का स्वाभाविक हिस्सा होती है जो समय के साथ दूर होने लगती है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है भाषा सीखने में जो त्रुटियां होती है वे सीखने का स्वाभाविक हिस्सा होती है जो समय के साथ दूर होने लगती है। तो यहाँ पर हमारा जो सही आंसर होगा वो फोर्थ वाला रहेगा, वे सीखने की प्रक्रिया का स्वाभाविक हिस्सा होती है जो समय के साथ दूर होने लगती है। तो फोर्थ वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, पढ़ना कौशल में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। क्या है दोस्तों पढ़ना कौशल में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण? चार विकल्प में से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा पढ़ना कौशल में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण संदर्भानुसार अर्थ ग्रहण करना है। क्या है दोस्तों महत्वपूर्ण? संदर्भानुसार अर्थ ग्रहण करना है। तो यहाँ पर हमारा जो सही आंसर होगा वो फोर्थ वाला रहेगा, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, सुलेखा ने पाठ को पढ़ाते पढ़ाते हुए जीवन को जिंदगी पढ़ा। यहाँ पर आपको देखना है सुलेखा ने पाठ को पढ़ाते हुए जीवन को क्या कहा, जिंदगी कहा या फिर जिंदगी पढ़ा। यहाँ इस ओर संकेत करता है कि किस ओर संकेत करता है दोस्तों चार विकल्प में से। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा सुलेखा ने पाठ को पढ़ाते हुए जीवन को जिंदगी पढ़ा। यहाँ इस ओर संकेत करता है कि वह अक्षर पहचान के बजाय अर्थ को समझते हुए पढ़ रही है। किस ओर संकेत कर रहा है? वहाँ अक्षर पहचान की बजाय अर्थ को समझते हुए पढ़ रही है। तो यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, सुनीता अपनी कक्षा को बाहर मैदान में ले जाती है और पर्यावरण पर आधारित कविता पाठ का कार्य करती है। सुनीता का उद्देश्य, सुनीता का क्या उद्देश्य है दोस्तों? चार विकल्प में से आपको बताना है। तो जो सुनीता का उद्देश्य होता है दोस्तों, सुनीता अपनी कक्षा को बाहर मैदान में ले जाती है और पर्यावरण आधारित कविता पाठ का कार्य करती है। सुनीता का उद्देश्य है कि मैदान के प्राकृतिक वातावरण के साथ संबंध जोड़ते हुए कविता को समझने का अवसर देना। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर होगा वो सेकंड वाला रहेगा। अगला प्रश्न है, शक्ति को शक्ति कहना किस प्रकार के उच्चारण दोष का उदाहरण है? यहाँ पर आपको बताना शक्ति को शक्ति कहना किस प्रकार के उच्चारण दोष का उदाहरण है। चार विकल्प हैं, इसमें से आपको बताना है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है शक्ति को शक्ति कहना स्वर भक्ति उच्चारण दोष का उदाहरण है। तो यहाँ पर हमारा जो सही आंसर होगा वो सेकंड वाला रहेगा। देखिए यहाँ पर हमारे जो पंद्रह प्रश्न हैं वो समाप्त होते हैं जो पेडागोजी से संबंधित थे। अब हमारे जो पंद्रह क्वेश्चन होंगे वो गद्यांश और पद्यांश में से पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको पद्यांश जो सॉरी ये गद्यांश दिया हुआ है जो कि आपको प्रश्न क्रमांक छियालीस से लगाकर चौवन तक इसी में से आपको उचित विकल्प चुनना है चार विकल्प में से। तो यहाँ पर ध्यानपूर्वक आपको पढ़ना है और सुनना है। एक बार मैं पढ़ के सुना देता हूँ और एक बार और आप अच्छे से इसको पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं इसको पढ़कर सुना देता हूँ आपको।
अपने प्रजातंत्रात्मक देश में हम अपने मताधिकार का प्रयोग करते हुए ईमानदार एवं देशभक्त जनप्रतिनिधि का चयन कर देश को जाति, संप्रदाय तथा प्रांतीयता की राजनीति से मुक्त कर इसके विकास में सहयोग कर सकते हैं। जाति प्रथा, दहेज प्रथा, अंधविश्वास, छुआछूत इत्यादि कुरीतियाँ जो देश के विकास में बाधा है इत्यादि को दूर करने में अपना योगदान कर हम देश सेवा का फल प्राप्त कर सकते हैं। अशिक्षा, निर्धनता, बेरोजगारी, व्यभिचार एवं भ्रष्टाचार के खिलाफ जंग छेड़कर हम अपने देश को प्रगति के पथ पर अग्रसर कर सकते हैं। हम समय पर टैक्स का भुगतान कर देश को प्रगति में सहायक हो सकते हैं, प्रगति में सहायक हो सकते हैं। इस तरह किसान, मजदूर, शिक्षक, सरकारी कर्मचारी, चिकित्सक, सैनिक और अन्य सभी पेशेवर लोगों के साथ साथ देश के हर नागरिक द्वारा अपने कर्तव्यों का समुचित रूप से पालन करना ही सच्ची देशभक्ति है। नागरिकों में देश प्रेम का अभाव राष्ट्रीय एकता में बड़ी बाधा के रूप में कार्य करता है, जबकि राष्ट्र की आंतरिक आंतरिक शांति तथा सुव्यवस्था और दुश्मनों से रक्षा के लिए राष्ट्रीय एकता परम आवश्यक है। यदि हम भारतवासी किसी कारणवश छिन्न भिन्न हो गए तो हमारी पारंपरिक फूट को देखकर अन्य देश हमारी स्वतंत्रता को हड़पने का प्रयास करेगा। इस प्रकार अपनी स्वतंत्रता की रक्षा एवं राष्ट्र की उन्नति के लिए राष्ट्रीय एकता परम आवश्यक है और राष्ट्रीय एकता बनाए रखना तभी संभव है जब हम देश के प्रति अपने कर्तव्यों का पालन करेंगे। जो राष्ट्र संगठित होता है उसे ना कोई तोड़ सकता है और ना ही कोई उसका कुछ बिगाड़ सकता है। वहाँ अपनी एकता एवं सामूहिक प्रयास के कारण सदा प्रगति के पथ पर अग्रसर रहता है। अतः हमारा कर्तव्य है कि सब कुछ न्यौछावर करके करके भी हम देश के विकास में सहयोग दें, ताकि अनेक राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं का सामना कर रहा हमारा देश निरंतर प्रगति के पथ पर अग्रसर रहे। अनंतः हम कह सकते हैं कि देश सर्वोपरि है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जो गद्यांश है वो समाप्त होता है। तो यहाँ पर आप एक बार अच्छे से और पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही आप आंसर लगाइएगा, क्योंकि आपको इसी में से पढ़कर आंसर देना है तो बार बार पढ़ोगे तो टाइम खराब होगा, इसलिए एक बार अच्छे से पढ़ लेना ध्यानपूर्वक, ठीक है। तो अब हम डायरेक्टली इसके प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। पहला प्रश्न है इसका, निम्नलिखित में से किसकी चर्चा देश प्रेम के एक रूप के तौर पर नहीं की गई? यहाँ पर आपको बताना है किसकी चर्चा देश प्रेम के एक रूप के तौर पर नहीं की गई है। चार विकल्प में से आपको बताना है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा अपने हित को सर्वोपरि समझना की चर्चा देश प्रेम के एक रूप के तौर पर नहीं की गई है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो तीसरा वाला रहेगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय एकता में सबसे बड़ी बाधा क्या है? महत्वपूर्ण प्रश्न है, काफ़ी अच्छा प्रश्न है। राष्ट्रीय एकता में सबसे बड़ी बाधा क्या है? देश प्रेम, नागरिकों में देश प्रेम का अभाव, अंधविश्वास एवं छुआछूत या फिर जाति प्रथा एवं दहेज प्रथा। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है नागरिकों में देश प्रेम का अभाव राष्ट्रीय एकता में बड़ी बाधा के रूप में कार्य करता है। तो यहाँ पर हमारा जो सेकंड वाला विकल्प है वो सही रहेगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय एकता की आवश्यकता क्यों है? क्यों है दोस्तों राष्ट्रीय एकता की आवश्यकता? चार विकल्प हैं, इसमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है स्वतंत्रता की रक्षा एवं राष्ट्र की उन्नति के लिए राष्ट्रीय एकता की आवश्यकता है। तो फोर्थ वाला विकल्प हमारा यहाँ पर सही रहेगा। अगला प्रश्न है, प्रस्तुत गद्यांश में किस पेशेवर की चर्चा नहीं की गई है? आपको बताना है किसकी चर्चा नहीं की गई, किस पेशेवर की चर्चा नहीं की गई, चिकित्सक, शिक्षक, समाज सेवक या फिर किसान। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है, सबसे पहले तो प्रस्तुत गद्यांश में किसान, मजदूर, शिक्षक, सरकारी कर्मचारी, चिकित्सक, सैनिक और अन्य सभी पेशेवर लोगों की चर्चा की गई है, जबकि समाज सेवक की चर्चा नहीं की गई है इस गद्यांश में। तो यहाँ पर हमारा जो सही आंसर होगा वो रहेगा तीसरा वाला। अगला प्रश्न है, प्रस्तुत गद्यांश का सर्वाधिक उपयुक्त शीर्षक निम्नलिखित में से कौन सा है? देखिए, आप गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे तभी आपको समझ में आएगा कि जो शीर्षक है वो क्या है, और ये गद्यांश हुआ या पद्यांश हुआ, दोनों में ही शीर्षक पूछा जाता है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आपको अच्छे से पढ़ना है तभी आप इसका आंसर दे पाओगे। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है प्रस्तुत गद्यांश का जो सर्वाधिक उपयुक्त शीर्षक है वो देश प्रेम होगा। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा। अगला प्रश्न है, इत्यादि का संधि विच्छेद है। यहाँ पर आपको बताना है जो इत्यादि शब्द है दोस्तों इसका संधि विच्छेद क्या होगा। तो इत्यादि शब्द का जो संधि विच्छेद है दोस्तों वो इति प्लस आदि है। तो यहाँ पर पहला वाला विकल्प ही सही रहेगा। यदि पूछ लिया जाए दोस्तों कि इत्यादि में कौन सी संधि है तो इत्यादि में गुण संधि है, याद रखिएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, प्रगति के पथ पर अग्रसर रहता है कौन दोस्तों? प्रगति के पथ पर अग्रसर रहता है सुसंगठित राज्य, संगठित राज्य, सुव्यवस्थित राष्ट्र या फिर अव्यवस्थित राष्ट्र। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है संगठित राष्ट्र प्रगति के पथ पर अग्रसर रहता है। कौन रहता है? संगठित राष्ट्र। तो यहाँ पर सेकंड वाला हमारा विकल्प सही रहेगा। सर्वोपरि है क्या है? देश है, राज्य है, परिवार है या फिर व्यक्तिगत जीवन है? सरल सा प्रश्न है, सर्वोपरि कौन है? तो सर्वोपरि हमारा देश है। तो यहाँ पर हमारा जो सही आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा। अगला प्रश्न है अग्रसर का तात्पर्य। यहाँ पर आपको अग्रसर का तात्पर्य बताना है क्या है। चार विकल्प हैं इसमें से। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है जो अग्रसर का तात्पर्य होता है वो आगे की ओर बढ़ना होता है। तो यहाँ पर हमारा जो पहला विकल्प रहेगा वो सही रहेगा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न ही एक पद्यांश है दोस्तों, इसको भी मैं आपको पढ़कर सुना देता हूँ। आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि यहाँ पर प्रश्न क्रमांक 55 से लगाकर 60 तक इसी में से आपको आंसर देना है। तो एक बार मैं आपको इसको अच्छे से पढ़कर सुना देता हूँ और आप भी एक बार और पढ़ लीजिएगा। हारा हूँ सौ बार गुनाहों से लड़ लड़कर, लेकिन बारंबार लड़ा हूँ मैं उठ उठकर। इससे मेरा हर गुनाह भी मुझसे हारा, मैंने अपने जीवन को इस तरह उभारा। डूबा हूँ हर रोज़ किनारे तक आ आकर, लेकिन मैं हर रोज़ उगा हूँ जैसे दिनकर, इससे मेरी असफलता भी मुझसे हारी, मैंने अपनी सुंदरता इस तरह संवारी। तो दोस्तों ये एक पद्यांश था, ध्यानपूर्वक आप पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही आप इसका आंसर दीजिएगा। तो यहाँ पर मैं डायरेक्टली इसके प्रश्न की ओर बढ़ता हूँ। इसका जो पहला प्रश्न है, कवि ने अपनी असफलताओं पर विजय कैसे पाई? ये जो पद्यांश है दोस्तों, इसमें से आपको बताना है कि जो कवि हैं उन्होंने अपनी जो असफलता है उस पर विजय कैसे पाई है। तो यहाँ पर हमारा सही विकल्प रहेगा, कवि ने अपनी असफलताओं से निरंतर संघर्ष करके विजय पाई है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो सेकंड वाला रहेगा। अगला प्रश्न है, किनारे तक आकर डूबने का अर्थ है। यहाँ पर आपको बताना है किनारे तक आकर डूबने का क्या अर्थ है। काम तमाम होना, प्रयत्न व्यर्थ जाना, सफलता के समीप होकर भी सफल ना होना या फिर हार जाना। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है किनारे तक आकर डूबने का अर्थ होता है सफलता के समीप समीप होकर भी सफल ना होना। तो यहाँ पर हमारा तीसरा वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, कवि सूर्य का उदाहरण देकर क्या बताना चाहता है? जो कवि है दोस्तों सूर्य का उदाहरण देकर क्या बताना चाहता है? चार विकल्प हैं, इसमें से आपको बताना है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है, कवि सूर्य का उदाहरण देकर यह बताना चाहता है कि जिस प्रकार सूर्य हर रोज छिपता है किंतु नई सुबह पुनः अपने प्रकाश से संपूर्ण पृथ्वी को प्रकाशवान करता है, उसी प्रकार मनुष्य को भी हार के बाद फिर संघर्ष करना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा जो सही आंसर होगा वो पहला वाला रहेगा, हार के बाद फिर संघर्ष करना चाहता है, कवि सूर्य का उदाहरण देकर यहाँ बताना चाहता है। अगला प्रश्न है, कवि ने अपना जीवन कैसे संवारा? कैसे जीवारा? जीत कर, खुश होकर, सूर्य की तरह चमक कर या फिर हार ना मानकर निरंतर संघर्ष करके। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है, कवि ने अपना जीवन हार ना मानकर निरंतर संघर्ष करके संवारा है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो फोर्थ वाला रहेगा। अगला प्रश्न है, उठ उठ में अलंकार है। यहाँ पर आपको बताना है जो उठ उठ शब्द है दोस्तों, इसमें कौन सा अलंकार है? अनुप्रास है, पुनरुक्ति प्रकाश है, उपमा है या फिर रूपक है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है जो उठ उठ शब्द है दोस्तों, इसमें पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। तो सेकंड वाला हमारा विकल्प सही रहेगा, क्योंकि इस अलंकार में कथन के सौंदर्य को बढ़ाने के लिए एक ही शब्द की बार बार आवृत्ति की जा रही है, इसलिए इसमें जो अलंकार होगा वो पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार होगा। अगला और लास्ट प्रश्न है, असफलता में प्रयुक्त उपसर्ग है। यहाँ पर जो असफलता शब्द है दोस्तों, इसमें बताना है कौन सा उपसर्ग है, ता है, अश है, लता है या फिर आ है। तो जो असफलता शब्द है दोस्तों, इसमें उपसर्ग आ है। तो यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। दोस्तों यहाँ पर हमारे जो तीस प्रश्न है वो समाप्त होते हैं, जो कि आपको पंद्रह प्रश्न Hindi pedagogy से संबंधित मिले और पंद्रह प्रश्न आपको गद्यांश और पद्यांश के मिले। यही ऐसे ही प्रश्न दोस्तों CTET एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपको पंद्रह प्रश्न पेडागोजी से संबंधित मिलेंगे Hindi pedagogy से और पंद्रह प्रश्न गद्यांश और पद्यांश से मिलेंगे। तो यहाँ पर कमेंट्स में बताना है कि जो तीस प्रश्न दोस्तों उसमें आपको कितने नंबर आए और जो आज का वीडियो है वो आपको कैसा लगा। और अभी जल्दी से दोस्तों हमारे Telegram ग्रुप से जुड़ जाइए, वहाँ पर आपको हम नई नई पीडीएफ प्रोवाइड करवाते रहते हैं और हमारे चैनल को जरूर subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर जरूर दबाइएगा, क्योंकि जैसे ही हम नई वीडियो आपको डालेंगे तो आपको सबसे पहले वो मिल जाएगी। तो आज का वीडियो दोस्तों हम यहीं पर समाप्त करते हैं, जल्द ही अगले वीडियो में मिलेंगे, जब तक के लिए धन्यवाद।